दोस्तो वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत बूलना दोस्तो मैंने आपके टेस्टा व्यू से सारे सवाल इपॉट के लिए हुए है उमीद है आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो आईए शुरू करते हैं आज का वीडियो हमारा पहला सवाल हाली में किश देश ने दुनिया का पहला पृतिवी विग्यान उपगरहा गुआ गमू लाँच किया है दोस्तो चीन ने उत्री शक्षि परांद के ताईयोन सेटलाइन लाँच सेंटर से दुनिया का पहला पृतिवी विग्यान उपगरहा गुआ गमू या SDG-7-1 अंतरिक्ष में लाँच किया है दोस्तो इस उपगरहा को चीनी विग्यान अकाडमी द्वारा लाँच किया गया और सता विकास लक्षों के लिए बिग डाटा के अंतराष्टी अनुसंदान केंदर द्वारा विक्सित किया गया था दोस्तो गुआ गमू को लौंग मार छे वहागर राकट द्वारा लाँच किया गया जो कि 395 उडान मिशन है SDG-7-1 सता विकास के लिए UN 2030 एजन्डा के अनुसार अनकुलित पहला उपगरह है जिसे शांति और सिम्रिद्दी के लिए 17 SDG के साथ 2015 में अपनाया गया था दोस्तो चीन की राज़दानी बीजिंग है और चीन के राष्टपती शी जिन्पिंग है हमारा अगला सवाल है Global Drugs Policy Index 2021 के अनुसर अठारवे स्थान पर कौन सा देश है दोस्तो Global Drugs Policy दुनिया बर में दवा नितियों और उनके कारेवेन का डाटा संचलेत विशलेशन है इस उचांक में 75 संके तक शामिल है और इसमें दवा निति के 5 वियापक आयाम शामिल है जैसे अपरादिक नयाय, स्वास्ते और नुकसान में कमी, अंतराष्टी स्थर पर नियंते दवा तक पहुंच, चरम प्रतिकराएं और विकाश शामिल है दोस्तो Global Drugs Policy Index 7 नुमबर 2021 को हर्म रिडक्शन कौनस्ट्रियम दोरा जारी किया गया था इस उचांक में नार्वे, नियूजिलेंड, पूर्तकाल, यूके और अस्ट्रेलिया, मानवी और स्वास्ते संचले दवाओं नीतियों के समंध में 5 ग्रिनी देश हैं पांच सबसे कम रेंक वाले देश ब्राजील, यूगंडा, इंडोनेशिया, केने और मैक्सिकों हैं दोस्तो Global Drugs Policy Index में भारत को 30 देशों की सूच में 18 अस्थान पर रखा गया है भारत को कुल मिलाकर 100 में से 46 संच प्राप्त हुए हैं स्वास्ते और हानी में कमी पर भारत को 100 में से 49 संच मिले हैं प्रादिक नयाय परतिक्रिया और अनुपाति किताब पर भारत को 100 में से 38 संच मिले हैं दर्द और पीडा के रात के लिए अंतराष्टी स्तर पर नियंतरित पदार्थों की उपलब्दा और पहुँच पर भारत को सो में से 33 संग प्राप्त हुए है हमारा अगला सवाल फैडरेशन इंटरनेशनल डी जिमनास्टिक के अधेक्ष के रूप में फिर से किसे चुना गया है दोस्तो मोरिनारी बतनेवे को तीन साल की अवेदी के लिए अंतरास्टी जिमनेस्टिक फिडरेशन यानि की फिक्क के देख्षे रूब में फिर से चुना गया है तुर्की में एक सम्हिलन के दोरान आयोजित फिक्क राष्ट्रपती चुनाव में मोरिनारी बतनेवने अजर वेजान के दावेदार फरीद गोईवाब को हराया था इससे पहले उन्होंने 2016 में 4 साल के लिए एक कारयले के लिए फिक्क के देख्षे रूब में चुना गया था दोस्तो अंतरास्थी जिमनास्टिक महासंग की स्ताबना 23 जुलाई 1880 में हुई थी अंतरस्टे जिमनास्टिक महासंग का मुख्याले स्वीजिलेंड के लोसाने में है हमारा अगला सवाल भारत के अगले नो सैना परमुक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों केंदर सरकार ने वाइस एडमिरियल आर हरी कुमार को अगले नो सना परमुक के रूप में नीक्त किया है। वे वर्तवान में पहचिम नो सना कमान के फ्लैग आफिसर कमांडिंगी इनचीफ हैं। वे तीस नुमंबर को अपना नया कारेकाल संभालेंगे। वर्तमान नो सना परमुक एडमिरियल करमवीर 30 नुमंबर 2021 को सेवा से रिटायर होंगे। हमारा अगला सवाल है डियारडियों ने किस देश के साथ मिलकर नवो नमेश और दोहरे उपयोग वाली तकनीक विक्सित करने के लिए शोद को बढ़ावा देने के लिए करार किया है। दोस्तो भारत और इसरायल ने हाली में तकनीकी सहयोग और प्रगाड बनाने के लिए नवाचार के शेतर में एक दुपक्षिय समझोते पर हस्ताक्षिर किये हैं। ये समझोता DRD और DDRND और इसरायल के बीच हुआ है। भारत और इसरायल ने ड्रोन, रोबोटिक, कुकरी, मुद्यमिता और कौन्टम कम्प्यूटिंग समेथ अगली पेड़ी की परदियोगी की और उतपादों के सियकत रूप से विकास हेतु समझोता किया है। हमार अगला सवाल हाली में भारती नोसाना को प्रोजक्ट 75 के तहट चोथी सकार्पियन पुंडूबी सूंपी है। उसका नाम क्या है। दूस्तो भारती नोसाना के प्रोजक्ट 75 के तहट चोथी पुंडूबी वैला सूंपी गई है। प्रोजक्ट 75 में स्कार्पियन क्लास की छे पुंडूबियां शामिल है ये सभी पुंडूबियां made in इंडिया है अब तक जितनी भी पुंडूबिया इस प्रोजक्ट के तहद बनी है उन्हें मजगाउन टाक्षिप बिल्डर लिम्टेड यानि की MDL मुंबेई में बनाये ग हाली में 5G स्मार्ट फून लाउंच करने वाला पहला इंडियन ब्रांड को बन गया है दोस्तो 9 नममबर को ग्रेलू मुबाइल फून कंपणी लावा इंटरनेशनल ग्रेलू उपबुगताओं के लिए 5G स्मार्ट फून पेश करने व्ला पहला भारत के बरांड बन गया ह स्मार्टफोन को अगनी नाम ब्रांड के तहत लौंच किया गया स्मार्टफोन भारत का लावा दोरा विक्सित किया गया है और इसका नर्मान उत्तर परदेश के नोईड़ा में स्थित कमपनी के कार खाने में किया जा रहा है लावा इंटरनेशनल के अध्यक्ष और बेपार मरमुक सुनील रेना है हमारा अगला सवाल हाली में केंदरी उद्योगिक सुरक्षा बल यानि की CISF का अगला परमुक किसे निउक्त किया गया है दोस्तो बारतिय पुली सेवा के वरिष्ट अधिकारी शील वर्दन सिंग को केंदरी उद्योगिक सुरक्षा बल यानि की CISF का परमुक निउक्त किया गया है सिंग 1986 बैच के बिहार के आईपियस अधिकारी हैं और फिलाल खुफिया बियोरों में वीशेश निदेशक के पदबर तेनात हैं कारमिक मंत्रले दोरा जारी अधिश के मताबिक सिंग को CISF का महा निदेशक निक्त किया गया है और वह अपनी सेवन निवरती 31 अगस्त 2023 से इस पत्त क बने रहेंगे हमारा अगला सवाल हाली में कौन महिला खिलाडी अक्तूबर 2021 के लिए ICC Player of the Month अवार्ड से चुनी गई है दोस्तो लारा डेलाणी को महिला खिलाडी अक्तूबर 2021 के लिए ICC Player of the Month अवार्ड के लिए चुना गया है हमारा अगला सवाल शानती और विकास के लिए विशव विग्यान दिवस यानि की World Science Day for the Peace and Development किस दिन मनाया जाता है दोस्तो परतेक साल 10 नुमंबर को संपून विशव में शानती और विकास के लिए विशव विग्यान दिवस यानि की World Science Day for Peace and Development के रूप में मनाया जाता है शानती और विकास के लिए विशव विग्यान दिवस एक अंतरश्टी दिवस है ये दिवस समाज में विग्यान की महतपुन वोमिका पर प्रकाश डालता है ये दिवस साल 2002 में पहली बार मनाया गया था दोस्तो जर्नल नॉलेज का यही वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट करना ना बुले धन्यावाद